एक बार की बात है, माता पार्वती स्नान करने जा रही थी कि तभी उन्होंने देखा कि कोई भी पहरेदार वहां पर नहीं है। तभी उन्होंने अपने मैल से एक पुतला बनाया और उसमें प्राण डाल दिए और पहरेदार के रूप में तैनात कर दिया।
मैं स्नान करने जा रही हूँ, तुम किसी को अंदर मत आने देना।
जैसा आप कहें माता।
माता पार्वती स्नान करने के लिए चली गई। इधर शिवजी माता पार्वती से मिलने के लिए आ गए। उनको आता देख बालक ने उन्हें रोका।
रुको प्रभु, आप अंदर नहीं जा सकते।
तुम कौन हो बालक?
मैं गौरी पुत्र गणेश हूँ और माता ने मुझे ये आदेश दिया है कि किसी को भी अंदर मत आने देना।
अच्छा, तो तुम गौरी पुत्र गणेश हो। मैं गौरीपति शिव हूं। चलो अब मुझे अंदर जाने दो।
नहीं नहीं, माता ने मना किया है और मैं उनकी आज्ञा का पालन करूंगा।
देखो बालक, अब मुझे क्रोध आ रहा है।
आपको क्रोध आ रहा है तो आप वापस चले जाओ, लेकिन जब तक मेरी माता मुझे आज्ञा नहीं देंगी मैं आपको अंदर प्रवेश नहीं करने दूंगा।
हठ मत करो नन्हे बालक, तुम मेरे क्रोध से अभी परिचित नहीं हो।
शिवजी और बालक गणेश के बीच विवाद होने लगा। तभी वहां नंदी महाराज आ गए।
प्रभु, ये नन्हा बालक है, मैं इसे समझाता हूँ।
ठीक है, समझाओ इसे, और ना हटे तो जबरदस्ती हटा देना।
इतना कहकर शिवजी वहां से चले गए और नंदी महाराज बालक गणेश को समझाने लगे।
बालक गणेश, प्रभु को जाने दो, वरना वो क्रोधित हो जाएंगे।
मैं तो नहीं हटूंगा, अगर हटाना ही है तो मुझसे युद्ध करो।
ठीक है।
दोनों के बीच युद्ध होने लगा और बालक गणेश ने नंदी महाराज को खूब परेशान किया। नंदी महाराज भागे भागे भगवान शिव के पास गए। ये सब देखकर भगवान शिव बहुत ही क्रोधित हो गए और बालक गणेश के पास गए और दोबारा उन्हें हटाने का प्रयास किया, लेकिन वो नहीं माने और क्रोधित होकर भगवान शिव ने बालक गणेश का सर काट दिया। जब ये बात माता पार्वती को पता चली तो माता पार्वती भागी भागी वहां आई।
पुत्र, पुत्र गणेश, ये आपने क्या किया प्राणनाथ? आपने अपने ही पुत्र का वध कर दिया। मुझे मेरा पुत्र जीवित चाहिए। आपको उसके प्राण वापस करने ही होंगे, वरना मैं भी अपने प्राण त्याग दूंगी।
पार्वती मैया अपनी बात पर अड़ गई। तब उन्हें समझाने के लिए सभी देवतागण वहां पर आए और उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं मानी।
क्षमा करें देवी, ये असंभव है।
तो ठीक है, मैं भी अपने प्राण त्याग दूंगी।
मेरे शस्त्र के प्रहार से अलग हुआ सर वापस नहीं जोड़ा जा सकता।
सब सोचने लगे कि क्या किया जाए। तभी ब्रह्मा जी ने कहा,
अब तो एक ही उपाय है कि किसी और बालक का सर बालक गणेश के धड़ से जोड़ दिया जाए।
ब्रह्मा जी की ये बातें सुन शिव जी ने अपने गणों को आदेश दिया कि जाओ और ऐसे बालक का सिर लाओ जिसका मुंह उत्तर दिशा की ओर हो। सभी शिवगण सिर ढूंढने चले गए और बहुत ढूंढने के बाद उन्हें एक हाथी का बच्चा दिखाई दिया जिसका मुंह उत्तर दिशा की तरफ था।
अरे, ये क्या ले आए तुम?
आपने जैसा कहा था, हमने वैसा ही किया।
अब इसी मस्तक को जोड़कर बालक गणेश को जीवित कर दो।
ये सुनकर भगवान शिव ने बालक गणेश को जीवित कर दिया और उन्हें आशीर्वाद दिया, किसी भी कार्य में सबसे पहले गणेश जी की पूजा अनिवार्य होगी।